नमस्कार आज हम बात करेंगे ग्रह निर्मान में प्रियोग में ली जाने वाली सामगरियों के बारे में यानि कि घर बनाने के लिए जिन सामगरियों का प्रियोग किया जाता है उनके बारे में आज हम बात करेंगे हम बात करें ग्रामीन छेत्रों की तो ग्रामीन छेत्रों में सामानेत है ग्रह निर्मान के लिए इस्थानिय रूप से उपलब्द सामगरियों का प्रियोग किया जाता है यानि कि ग्रामी छेत्रों में जो घर बनाये जाते हैं उन घरों में जिन सामग्रियों का प्रयोग किया जाता है वे सामग्रिया सामनेते इस्थानिय रूप से उपलब्द सामग्रियां होती है यानि कि जो इस्थानिय रूप से आसानी से उपलब्द हो ग्रह निर्मान के लिए सामनत जिन सामगरियों का प्रियोग किया जाता है अगर हम उनकी बात करें तो उनमें प्रमुक है मिट्टी, पत्थर, लकडी, घास, पत्तिया, इंट, बालू, सिमेंट, लोह, आधी सामगरिया इन सबी का प्रयोग ग्रह निर्मान के लिए किया जाता है अब हम बात करें भारत के ग्रामिन छेत्रों में ग्रह निर्मान के लिए जिन सामगरियों का प्रमुकता या मुख्यता से प्रयोग किया जाता है उनकी तो उनमें सबसे पहले है मिट्टी मिट्टी ग्रह निर्मान के लिए एक सस्ती और सर्व सुलब सामगरी है और इसका प्रियोग विशु व्यापक है यानि कि मिट्टी ग्रह निर्मान के लिए एक सस्ती और सर्व सुलब सामगरी यानि कि यह आसानी से सभी जगे प्राप्त हो जाती है इसकी उपलब्दता होती है मिट्टियों में भी ग्रह निर्मान के लिए जो उप्यूक्त मिट्टी है वह है चिकनी मिट्टी यानि चिकनी मिट्टी का प्रियोग ग्रह निर्मान के लिए किया जाता है या चिकनी मिट् इसी कारण चिक्नी मिट्टी का प्रियोग ग्रह निर्मान के लिए अधिक या उप्युक्त होता है मिट्टी से इते भी बनाई जाती है और इन इतों को पका कर पक्की इत भी तैयार की जाती है जो की अधिक मजबूत और तिकाओ भी होती है भारत के अधिकांस ग्रामिन छेत्रों में मिट्टी का प्रियोग घ्रह निर्मान के लिए किया जाता है केवल परवतिय भागों को छोड़ कर परवतिय भागों में मिट्टी की उपलब्दता नहीं होने के कारण वैं पत्थरों की उपलब्दता अधिक होने के कारण की या गंगा के मैदानी छेत्रों की इन छेत्रों में कच्छी मिट्टी के बने वे घर अधिक देखने को मिलते हैं उप्री गंगा घाटी के छेत्रों की बात करें तो उप्री गंगा घाटी के छेत्रों में कच्छी मिट्टी के मिट्टी की दिवारों से बने घर होते हैं कि इनकी छते खप्रेल से बनी हुई होती है नेक्स्ट दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं पत्थर की पत्थर गरहन निर्मान के लिए प्रिक्ट होने वाला एक प्रमुख प्रदार्थ है जो अधिक मजबुत और टिकाव होता है अगर हम पत्थरों की प्रकारों की बात करें तो इनमें भी अनेक प्रकार के पत्थर होते हैं इनमें हैं प्रमुख बल्वा पत्थर, ग्रेनाइट, विसाल्ट, संग्मर, मर आदी जिनका की प्रियोग ग्रहन निर्मान की सामगरियों में किया जाता है पत्थर के बनेवे मकान उन छेतरों में अधिक मिलते है जिन छेतरों में या स्थानीय रूप से पत्थर की उपलबता हो जैसे कि हम बात करें भारत के उत्री छेतर की जिसमें कि हिमाचल पर्देश, जम्मो कश्मीर, उत्राअंचल, सिक्कीम इन छेत्रों में पत्थर के बनेवे घर या मकान अधिक देखने को मिलेंगे क्योंकि इन छेत्रों में इस्थानिय रूप से पत्थर की उपलब्धता होती है नेट्स नम बात करते हैं तीसरे सामगरी जिसका की प्रियोग ग्रह निर्मान में किया जाता है वह है लकडी लकडी का प्रियोग ग्रह निर्मान के लिए कई रूपों में किया जाता है जैसे कि इसके मजबूत लटों से ग्रहों की दिवार बनाने या च्छतों के बनाने में प्रियोग किया जाता है इसके साथ ही साथ लकडी का प्रियोग ग्रहों के दरवाजेवर खिर्कियां बनाने में भी किया जाता है लकडी से बनेवे घर उन चेत्रों में अधिक देखने को मिलते हैं जिन चेत्रों में इस्थानिय रूप से वनों की उपलब्धता हो या इस्थानिय रूप से लकडी की उपलब्धता अधिक हो वहाँ पर लकडी के बनेवे घर अधिक मिलते हैं हम बात करें उष्ण कटी बंदिये चेत्रों की तो उष्ण कटी बंदिये चेत्रों में या उष्ण कटी बंदिये वनों में हमें वनों के आसपास वाले चेत्रों में लकडी से बने वे घर अधिक देखने को मिलते हैं क्योंकि वहाँ पर मजबूत तिकाव लकडी की उपलब प्रियाप्त रूप से होती है या आसानी से मिल जाती है भूमद्दे रेखिये छेत्रों में जैसे अमेजन बेसीन, कांगो बेसीन, दक्षनी पूर्वी एश्याई देशों में इन छेत्रों में ग्रह निर्मान में लकडी का प्रियोग सर्वादिक होता है वही बात करें मांसोनी वन प्रदेशों में तो इन छेत्रों में साखु, सागोन, सीशम, बभूल, आम, महुआ, नीम, आदि विबिन प्रकार के वरक्षों की लकडियों का घर बनाने के लिए इनकी लकडियों का प्रियोग किया जाता है नेक्स हम बात करते हैं ग्रह निर्मान के निर्मान में प्रियोग ली जाने वाली अन्य सामगरियों की या आधुनिक सामगरियों की तो वर्तमान में घर बनाने के लिए आधुनिक सामगरियों को प्रियोग किया जाता है इनमें हम समिलित करते हैं इट, पत्थर, लोहा, कंक्रीट, सिमेंट, बालू, आदी ये सभी आदूनी समय में घर बनाने के लिए प्रियोग में ली जाने वाली सामगरिया हैं इन सामगरियों से वर्तमान में सहरी छेत्रों में भहुमंजिले वा मजबूत मकान बनाए जा रहे हैं तो ये तो बात की हमने भारत के ग्रामिन छेत्रों में घर बनाने के लिए प्रियोग में ली जाने वाली सामगरियों की अब हम बात करते हैं ग्रहों के या घरों के प्रकारों के बारे में तो ग्रहों के प्रकारों के बारे में सबसे पहले हम बात करते हैं आकर्थी के अनुसार ग्रहों के बारे में आकर्थी के अनुसार घर या मकान के बारे में तो इसके अंतरगत हम सबसे पहले बात करेंगे आईताकार या वरगाकार घर की आईताकार या वरगाकार घर में आंगन युक्त घर होता है या आंगन भी ही घर होता है दूसरे नमबर पर हम बात करते हैं एल आकरती वारे घर की तो एल एम टी आकरती वाले घर जिनमें की सब कख्षों के दर्वाजे भाहर की और खुलते हैं और इस आकर्थी वाले अधिकांस विद्धाले बने वे तैने विद्धाले का निर्मान अधिकांस तर्टी या एल आकर्थी का बनाया जाता है तो यह तो बात कि हमने आकर्थी के अनुसार ग्रह के प्रकारों के बारे में लगो आश्र या घ्रहों के बारे में जिसमें कि ये छोटे प्रकार के घर होते हैं दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं एकल सहत घ्रहों की इस प्रकार के घ्रहों के भीतर सभी कक्ष प्राय भीतर की और या अंदर की और खुलते हैं और एक ही मकान में क्रश्यक परिवार और उसके पशु भी रहते हैं एकल सहथ ग्रहों के अंतरगत क्रशक और क्रशक का परिवार साथ ही उसके पशु एक ही मकान के अंतरगत रहते हैं दूसरे नंबर पर बात करते हैं बहुखंडी ए ग्रह की इसके अंतरगत क्रेशक परिवार और पशों के रहने के लिए और भोजनाले के लिए या स्टोर या बंदार ग्रह के लिए अलग-अलग कक्श होते हैं याने कि एककल साहथ ग्रहा के अंतरगत तो क्रेशक परिवार और उसके पशों के लिए एक ही मकान होता है जबकि बहु खंडिये ग्रहा के अंतरगत क्रेशक परिवार उसके पशों के रहने के लिए भोजिनालने के लिए और स्टोर रूम के लिए मकान के अंतरगत अलग-अ कक्ष बने हुए होते हैं नेक्स हम बात करते हैं एक मंजीला घर है जिसमें की मकान में एक ही मंजील बनी हुई होती है दूसरे नंबर पर है जिसमें दो मंजील का मकान होता है तीसरे नंबर पर है बहु मंजीला घर है जिसमें की अनेक मंजीले बनी हुई होती है नेक्सम बात करते हैं निर्मान सामगरी के अनुसार ग्रहों के प्रकार के बारे में इसके अंतरगत सबसे पहले है जोपडी दूसरा है कच्चा ग्रह तीसरा है पक्का ग्रह जोपडी का निर्मान घासपूस या खफ्रेल आदी से किया जाता है कच्चा ग्रह का निर्मान मिट्टी आदी उपलब्द सामगरी से किया जाता है जबकि तीसरे नंबर पे है पक्का ग्रह इसका निर्मान पत्थर पकिवी एड लोहा कंक्रीट सिमेंट आदी से किया जाता है लास्ट पे हम बात करते हैं कारिये के अनुसा ग्रहों के प्रकारों के बारे में तो इसके अंतरगत सबसे पहले है निवास ग्रह फिर दूसरा है ऑफिस या कारयले तीसरा है कारिये शाला या वर्कशोब नेक्स है दुकान कारखाना अथिति ग्रह पंचायत ग्रह संग्राले या गोदाम आदी जिनका की अने कारियों को संपादन करने के लिए प्रियोग में लिया जाता है तो आज हमने बात की ग्रामिन छेत्रों में अधिवासों के निर्मान के लिए या ग्रहों के निर्मान के लिए प्रियोग में ली जाने वाली सामगरी के बारे में साथ ही ग्रहों या मकानों के प्रकारों के बारे में तो आज की वीडियो में इतना ही थैंक यू